हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके ही चैनल पर, जिसमें बीपी और शुगर के लिए एक इंपॉर्टेंट कंपोजिशन मैं आपको बताने वाला हूँ। यदि हम बात करें ब्लड प्रेशर की, तो जो ब्लड प्रेशर है वो दो टाइप का होता है, एक होता है सिस्टोलिक और एक होता है डायस्टोलिक, ठीक। और जो सिस्टोलिक होता है वो लगभग लगभग 120 होना चाहिए और डायस्टोलिक जो होता है लगभग लगभग 80 एम एम एच जी होना चाहिए। लेकिन जब ब्लड प्रेशर जो होता है वो 120 के ऊपर मिलता है लगातार, और नीचे वाला जो ब्लड प्रेशर 80 से ऊपर मिलता है, मतलब 90 या 100, और जो 120 वाला है वो 130 140 मिलता है, लगातार मिलता है, तब हम इसको ब्लड प्रेशर की ओर जा रहा है, हाई ब्लड प्रेशर की ओर जा रहा है पेशेंट को बोलेंगे। इसके लिए क्या करना होता है, जब भी आपको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम आती है तो आपको आ, सिर में दर्द होने लगता है, कभी पसीना भी आ सकता है, थोड़ा चक्कर सा ही फील होता है, खासकर सिर में भारीपन और सिर में दर्द होता है। और इसके लिए आप बीपी चेक कराएं और लगातार छः से सात दिन चेक कराएं, और लगातार यदि आपका बीपी बढ़ के आता है तो, तो हम बीपी के बारे में सोचते हैं, ठीक है। और जो ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, खासकर ये एज बढ़ने के साथ साथ हमको मिलता है, ठीक है। इसके अलावा हम बात करते हैं शुगर की जो प्रॉब्लम है। शुगर में क्या होता है, खासकर आपके ब्लड में शुगर का लेवल बढ़ने लगता है, जिसे हम हाइपरग्लाइसीमिया बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि जो आप शुगर खाते हैं उसको कंट्रोल करने के लिए हमारी बॉडी में इंसुलिन नाम का हार्मोन निकलता है, और जब किसी को डायबिटीज़ हो जाती है तो जो इंसुलिन है उस वो निकलता तो है, लेकिन उसका जो काम करने की जो प्रॉपर्टी होती है वो ख़त्म हो जाती है। एग्जैक्टली क्या होता है, जब हम जब भी हम शुगर खा रहे हैं तो हमारी हर सेल को शुगर की आवश्यकता होती है, और हर सेल के अंदर शुगर जाने के लिए वहाँ पर एक इंपॉर्टेंट रिसेप्टर होता है जो इंसुलिन की प्रेजेंस में या इंसुलिन जाके उस रिसेप्टर को ओपन करता है और शुगर का कंटेंट हमारी सेल के अंदर चले जाता है। लेकिन जब आपकी बॉडी में इंसुलिन रेजिस्टेंस प्रोड्यूस हो जाता है, इंसुलिन रेजिस्टेंस मतलब होता है इंसुलिन तो है लेकिन वो रिसेप्टर को ओपन नहीं कर पा रहा है, और रिसेप्टर को ओपन नहीं करेगा तो शुगर अंदर जाएगा नहीं। तो जो इंसुलिन है लेकिन वो रिसेप्टर पे काम नहीं कर पाता है, इंसुलिन भरपूर होता है लेकिन वो रिसेप्टर पे वर्क नहीं कर पाएगा, हम इसे इंसुलिन रेजिस्टेंस बोलते हैं। और आज के ज़माने में डायबिटीज़ का मेन कारण होता है इंसुलिन रेजिस्टेंस होता है। ये जो इंसुलिन रेजिस्टेंस है ये डायबिटीज़ प्रोड्यूस करता है, जिससे शुगर सेल के अंदर जा नहीं पाएगा, शुगर ब्लड में पड़ा रहेगा और आपको डायबिटीज़ हो जाएगी, ठीक है। तो ये डायबिटीज़ होती है, ठीक है। और इसके लिए खाली पेट, भरे पेट आपको टेस्ट कराने होते हैं। इसके अलावा तीन महीने वाला भी एक टेस्ट होता है, जो तीन महीने से आपको शुगर का क्या लेवल बता बताता है, H B A one C हम उसे बोलते हैं, ये चेक कराया जाता है। तो यदि आप प्री डायबिटिक, यदि एकदम डायबिटीज़ का भी आपको लग रहा है कि एकदम प्री डायबिटिक कंडीशन में डायबिटीज़ एकदम बाउंड्री पे आ गई है, ठीक है, और बीपी भी आपका थोड़ा स्लाइट बढ़ रहा है, तो दोनों कंडीशन के लिए ये जो मैं फार्मूला बताने वाला हूँ इसको आपको स्टार्ट करना चाहिए, ताकि आगे जाके आपका जो डायबिटीज़ है वो ना बढ़े, बीपी ना बढ़े, कंट्रोल में रहे और इम्पॉर्टेंटली आपको डाइट को भी मैनेज करना होगा, ठीक है, तब जाके आपको परफेक्ट रिजल्ट मिलेगा। तो जो इसमें दवा मैं आपको बता रहा हूँ, पहली दवा है पैसीफ्लोरा। पैसीफ्लोरा का मदर टिंचर आपको लेना है, ठीक है। दूसरा है राउल्फिया मदर टिंचर, राउल्फिया मदर टिंचर आपको लेना है। और तीसरा है क्रेटेगस, क्रेटेगस का मदर टिंचर लेना है, ठीक है। तीनों के नाम आपको दिख रहे हैं, ये तीनों दवा आप ले लीजिए, तीनों को आप ले आइए, जो मार्केट में अवेलेबल है, तीनों बॉटल खरीद के ले आइए और तीनों को लाने के बाद तीनों को मिक्स कर लीजिए, तीनों को एक बड़ी बॉटल में मिक्स कर लीजिए। या ऐसे नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसा कर सकते हैं आप, आ, एक की पा आधा कप पानी लीजिए, ठीक है, एक बॉटल से पाँच बूंद डालिए, एक बॉटल से पाँच बूंद डालिए, एक बॉटल से पाँच बूंद, मतलब तीनों बॉटल से पाँच पाँच बूंद डालिए, तो पंद्रह बूंद सुबह हो गया, ठीक है। और वैसे ही पंद्रह बूंद शाम को हो जाएगा आधा कप पानी में। आप मिला नहीं पा रहे हैं तो तीनों बॉटल में से पाँच पाँच बूंद आधा कप में डाल दीजिए, आधा कप पानी में सुबह पी लीजिए। और वैसे ही शाम को आधा कप पानी लीजिए और दो तीनों से पाँच पाँच बूंद डाल के एक ही एक ही कप में डालकर पी लीजिए। इस तरीके से कर सकते हैं, या तीनों को एक ही बॉटल में, बड़ी बॉटल में मिलाकर रख लीजिए और फिर पंद्रह बूंद सुबह, पंद्रह बूंद शाम ले लीजिए, ठीक है। लगातार आप लीजिए इससे तो आपकी जो प्री डायबिटिक कंडीशन है डायबिटीज़ में कन्वर्ट नहीं होगी, एंड जो आपका बीपी का स्लाइड थोड़ा बढ़ के आ रहा है, बढ़ चेंज होके आ रहा है, तो वो भी आपका चेंज नहीं होगा, जो आपके बॉडी को कंट्रोल करने में हेल्प करेगा। बहुत ही इफ़ेक्टिव फार्मूला है, इसको आपको रोज़ाना यूज़ करना पड़ेगा कुछ टाइम के लिए, जो आपके बीपी और डायबिटीज़ दोनों को कंट्रोल करेगा। साथ में इन दोनों के कारण जो बॉडी में समस्या हो रही है, जैसे नींद ना आना, घबराहट, बेचैनी, ठीक है, कमजोरी, ठीक है, इनको भी ये दवा कंट्रोल करेगी और आपको बहुत हद तक लाभ पहुंचाएगी, ठीक है। तो कोई भी होम्योपैथिक शॉप में आप जाएंगे, तीनों दवा आपको मिल जाएगी। इसके अलावा कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, और यदि मेरा वीडियो पसंद आता है प्लीज़ उसे लाइक करें और इस प्रकार के वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों।